नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। वर्ल्ड कप 2023 से पहले जो सबसे बड़ी चर्चा है वो इस वक्त भारत और पाकिस्तान के मैच की। आप सभी लोगों को पता है कि 15 तारीख को भारत और पाकिस्तान का मैच अहमदाबाद के स्टेडियम पर खेला जाएगा। हर किसी को इंतज़ार है इस मैच का, क्योंकि भारत और पाकिस्तान की टीमें आईसीसी वर्ल्ड कप में आपस में भिड़ती हैं। लेकिन इस मैच से पहले, इस ऐतिहासिक मैच से पहले पाकिस्तान के कप्तान babar azam का बड़ा दिलचस्प बयान आया है और कह सकते हैं कि पाकिस्तान के कप्तान babar azam ने Mind Game खेलने की कोशिश की है ताकि Team India पर माइंड माइंडली प्रेशर बनाया जा सके, Team India पर Mind Game खेला जा सके। babar azam से दरअसल प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया, हाल ही में पाकिस्तान में जब वो थे तो babar azam से पूछा गया कि जो भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला है, इस मुकाबले को लेकर आपकी तैयारियां कैसी हैं, क्या आप सोच रहे हैं, क्या आपकी प्लानिंग है। तो babar azam ने बड़ा आ, कह सकते हैं कि आ, आ, राजनीतिक बयान दिया, एक पॉलिटिकल बयान इसको माना जा सकता है। babar azam ने कहा कि भाई हमारा इस पर कोई आ, मतलब वो नहीं है, हम भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि वर्ल्ड कप कैसे जीतना है, हम सोच रहे हैं कि वो टूर्नामेंट हम बेहतर कैसे खेल सकते हैं, हम भारत और पाकिस्तान के मैच के बारे में नहीं सोच रहे हैं। अब जाहिर तौर पर इतना बड़ा मैच हो और वो भी भारत के साथ मैच हो, भारत में हो, अहमदाबाद जैसे स्टेडियम में हो जहां पर पीसीबी पाकिस्तान की टीम को खेलने के लिए मना कर चुकी है। आप अंदाज़ा लगाइए, ऐसे मैदान पर अगर मैच हो और पाकिस्तान की टीम Team India के बारे में ना सोचे, पाकिस्तान की टीम इस मैच के बारे में ना सोचे, ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन babar azam ने दरअसल अपने प्रेशर को हटाने के लिए इस तरीके का बयान मीडिया में दिया है कि ताकि पाकिस्तान की टीम पर प्रेशर ना आए और Team India थोड़ा ज़्यादा सोचे इस मैच के बारे में। लेकिन देखिए, babar azam के इस बयान को समझा जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान की टीम ने पिछले दो बार अगर भारत को हराया है आईसीसी टूर्नामेंट में तो babar azam की कप्तानी में ही हराया है। 2021 की बात कर लीजिए या फिर एशिया कप की बात कर लीजिए, पाकिस्तान की टीम ने इन दो बार अगर भारत को हराया है तो babar azam की कप्तानी में हराया है। तो जाहिर तौर पर babar azam के ऊपर बड़ा प्रेशर होगा कि उस जो कारनामा उन्होंने किया है अब से पहले भारत के खिलाफ, उस कारनामे को दोबारा से दोहराया जा सके, उस कारनामे को एक बार फिर से किया जा सके। तो babar azam के ऊपर भी प्रेशर होगा। वैसे भी उनकी कप्तानी के ऊपर खतरा मंडरा रहा है। पिछले कुछ महीनों में babar azam की कप्तानी पर सवाल खड़े हुए थे। शाहिद अफरीदी ने लगातार babar azam की कप्तानी पर सवाल खड़े किए थे। पाकिस्तान के कई और भी खिलाड़ियों ने भी babar azam की कप्तानी पर सवाल खड़े किए थे। तो ऐसे में अपनी कप्तानी को बचाने के लिहाज से पाकिस्तानी टीम पर प्रेशर ना आए, उस लिहाज से babar azam का ये बयान आया है। आ, थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि आ, अलग तरीके का बयान है कि भारत पाकिस्तान की टीम भारत के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रही है, ऐसा कैसे हो सकता है। ये बात गले बिल्कुल भी नहीं उतर रही है कि पाकिस्तान की टीम भारत और पाकिस्तान के मुकाबले के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रही होगी, क्योंकि जिस जिस मैच के बारे में पीसीबी सोच रही है, जिस मैच के बारे में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड परेशान था, उस मैच के बारे में आखिर पाकिस्तान की टीम कैसे नहीं सोच रही होगी। ये थोड़ा सा हैरानी वाली बात है। लेकिन जाहिर तौर पर babar azam का बयान जो है बड़ा दिलचस्प है और हर किसी को इंतजार है भारत और पाकिस्तान का जो मुकाबला होने वाला है, हर किसी को इसका इंतजार है। अब देखने वाली बात होगी कि इस मुकाबले में पाकिस्तान की टीम किस तरीके का प्रदर्शन करती है और कौन सी टीम जीतती है। तो आप लोगों का babar azam के इस बयान पर क्या कहना है कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा क्योंकि अपडेट लगातार मिलते रहेंगे। Thank you very much.